एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हैं जो एम्बुलेंस के लिए अपने पूरे काफिले को रोक देते हैं और ये सुनिश्चित करते हैं कि पहले एम्बुलेंस जाए और उसके बाद नरेंद्र मोदी का काफिला निकले। और ऐसा कोई एक बार नहीं हुआ है, बहुत बार हुआ है। नरेंद्र मोदी अपने काफिले को रोक देते हैं जब भी उनको एम्बुलेंस की आवाज सुनाई देती है और पहले एम्बुलेंस निकलती है और उसके बाद नरेंद्र मोदी का काफिला निकलता है। और दूसरी तरफ हमारे बिहार के माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार हैं जो अपने काफिले को निकलवाने के लिए 20-20, 25-25 मिनट दो-दो ट्रेनों को आउटर में खड़ा करवा देते हैं। और आप सोचिए कि इस ठंडी में जो आदमी जनरल डब्बा में स्लीपर कोच में चुपचाप बैठकर अपने स्टेशन का इंतजार कर रहा होगा, लेकिन उसको क्या पता कि माननीय मुख्यमंत्री जी का काफिला गुजरने वाला है, इसीलिए उनके ट्रेन को 20-25 मिनट स्टेशन से पहले ही रोक दिया जाएगा और जब मुख्यमंत्री जी का काफिला गुजर जाएगा उसके बाद उनका ट्रेन आगे बढ़ेगा। आप समझिएगा इस बात को। हम बात करते हैं VIP Culture को खत्म करने की, हम बात करते हैं कि ये डेमोक्रेसी है, यहां पर एक आदमी की का ताकत और वैल्यू एक वोट है और इससे ज्यादा कुछ भी नहीं। लेकिन उसके बाद हमारे मुख्यमंत्री, हमारे एमपी साहब, हमारे नेता, हमारे मंत्री साहब लोग एकदम से VIP Culture में रमे हुए हैं। जब भी किसी मुख्यमंत्री की गाड़ी गुजरती है तो आप देखते होंगे कि रोड पर चल रहे लोगों को रोक दिया जाता है। मुख्यमंत्री जी को, उप मुख्यमंत्री जी को, मंत्री जी को ट्रैफिक से बहुत दिक्कत है। भले मुख्यमंत्री जी और मंत्री जी लोग ट्रैफिक को हटाने का कोई काम ना करें, पुल ना बनवाएं, खूब अच्छे से ट्रैफिक सिस्टम ना बनाएं, लेकिन उनको ट्रैफिक बिल्कुल नहीं चाहिए। और ट्रैफिक तो छोड़ दीजिए, अब तो हमारे मुख्यमंत्री जी के काफिले को पास करवाने के लिए ट्रेन तक को रोक दिया जा रहा है। आप समझिएगा, एक तरफ जब VIP Culture को खत्म करने की बात होती है तो लगता है कि चलो नेता जब आम आदमी की जिंदगी जिएगा तब उसको मालूम पड़ेगा कि दुख क्या है। लेकिन वहीं दूसरी तरफ जब मुख्यमंत्री के काफिले को पास करवाने के लिए ट्रेन को ही रोक दिया जाता है तब लगता है कि भाई साहब हमारे नेता नहीं सुधरेंगे। बहरहाल इस वीडियो में हम इसी बात पर चर्चा करेंगे, लेकिन उससे पहले नमस्कार स्वीकार करिए। मेरा नाम प्रशांत राय है। ये वीडियो रोडवेज ऐप के द्वारा प्रायोजित है। रोडवेज बिहार की एक ऐसी टैक्सी की कंपनी है जो आपको आधे किराए में पूरा बिहार घुमाती है। आपको पटना एयरपोर्ट से बिहार के किसी भी गांव में जाना हो या बिहार के किसी भी गांव से पटना आना हो, आपको कुछ नहीं करना है, प्ले स्टोर पर जाना है, रोडवेज का ऐप डाउनलोड करना है और आप आधे किराए में पूरा बिहार घूमने का आनंद ले सकते हैं। अब लौट जाते हैं मुख्यमंत्री जी पर। मुख्यमंत्री जी हमारे नीतीश कुमार जी समाधान यात्रा पर निकले हुए हैं। समाधान यात्रा में कल वो बक्सर गए थे और उसके बाद जो वहां पर हुआ उसको देखकर अब लग रहा है कि देखिए सीएम साहब हो गए, नेताजी लोग हो गए, मंत्री जी लोग हो गए, उनके सामने आम आदमी की जिंदगी का, आम आदमी के काम का और आम आदमी का कोई वैल्यू नहीं है। मुख्यमंत्री जी बक्सर में एक रेलवे लाइन क्रॉस कर रहे थे और उनके काफिले को क्रॉस करवाने के लिए सारी ट्रैफिक को रोक दिया गया और उसके बाद जो रेलवे लाइन से ट्रेन जाने वाली थी उसको भी रोक दिया गया और दो ट्रेनें, दो पैसेंजर ट्रेनें 25-25 मिनट तक आउटर में खड़ी रही कि मुख्यमंत्री जी के गुजर जाने के बाद हम लोग जाएंगे।
आउटर में जो ट्रेनें खड़ी थी उसमें बैठे पैसेंजर एकदम परेशान हो गए। ठंड का मौसम है, जो एसी वाले हैं उनके लिए तो ठीक है, लेकिन जो स्लीपर और जनरल बोगी में लोग बैठे हुए होंगे उनका क्या स्थिति हुआ होगा एक बार सोचकर देखिए। कई लोग तो पैदल स्टेशन पर ट्रेन पटरी पर उतरकर स्टेशन की तरफ बढ़ने लगे। कई लोगों ने कहा कि बताइए मुख्यमंत्री जी जा रहे हैं, वो बढ़िया गाड़ी में बैठे हुए हैं, लेकिन हमारे ट्रेन को ही मुख्यमंत्री जी के काफिले को पास करवाने के लिए रोक दिया गया। इसका कोई जवाब किसी के पास नहीं होगा। लेकिन उसके बाद हमको याद आते हैं कई ऐसे मुख्यमंत्री और कई ऐसे प्रधानमंत्री, कई ऐसे राष्ट्रपति जो आम लोगों की सहूलियत के लिए अपना VIP Culture, अपना नखरा टोटा छोड़ देते हैं। और इसमें नरेंद्र मोदी का भी नाम याद आता है, क्योंकि नरेंद्र मोदी कई बार एम्बुलेंस को रास्ता देने के लिए अपने काफिले को रुकवा देते हैं। एम्बुलेंस जब गुजर जाता है तब नरेंद्र मोदी गुजरते हैं, लेकिन माननीय मुख्यमंत्री Nitish Kumar के पास समय की इतनी किल्लत है कि भाई साहब रुक नहीं पाए। 25-25 मिनट तक दो ट्रेनों को उन्होंने खड़ा करवा दिया। जो लोग उसमें बैठे हुए होंगे उनकी क्या स्थिति हुई होगी सोचिए। और उसके बाद इस बात पर भी सोचिए कि जिन लोगों ने वोट देकर सीएम Nitish Kumar को इस लायक बनाया कि उनके लिए ट्रैफिक को रोका जा रहा है, वो सीएम साहब अपने लोगों के बारे में बिल्कुल नहीं सोच रहे हैं। बाकी नेताओं का काम यही है, नेता लोगों के बीच नहीं रहते हैं, चुनाव के वक्त जाकर वोट मांगते हैं और पद मिलने के बाद ऐसे गायब होते हैं जैसे वो जिन्न हो। Nitish Kumar ने जो ये किया है इस पर आपकी प्रतिक्रिया क्या है कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। बाकी फिर किसी अन्य खबर के साथ मिलेंगे। मेरा नाम प्रशांत राय है, आप Janta Junction देख रहे थे। बहुत बहुत धन्यवाद।